Welcome to the channel students. तो आज की इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करने वाले हैं chapter aldehydes, ketones and carboxylic acids में से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि आपके टर्म टू एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और इससे पहले मैं आपको यही कहूँगा कि आपने इस चैप्टर की वन शॉट वीडियो को ज़रूर सुनना है, उसमें भी आपका बहुत कुछ वहाँ पर भी क्लियर हो जाएगा क्योंकि उसके साथ आपको रिएक्शंस याद होंगी जो कि हम इस वीडियो की प्रॉब्लम्स में यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो की प्रॉब्लम्स को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स मैंने आप लोगों के लिए सेलेक्ट की है यहाँ पर। तो सबसे पहली प्रॉब्लम है कि एन ऑर्गेनिक कंपाउंड सी एट यहाँ पर H six on reaction with dilute sulphuric acid containing the mercuric sulphate gives the compound B। तो एक ए कंपाउंड है जो बी बना रहा है, ठीक है। This compound B can also be obtained from the reaction of the benzene with acetyl chloride. अब देखिए जब बेंजीन एसिटाइल क्लोराइड के साथ रिएक्ट करता है in the presence of anhydrous aluminium chloride, ठीक है, तो क्या बनता है? तो बेंजीन के साथ जब हम एसिटाइल क्लोराइड की रिएक्शन करवाते हैं तो हमारे पास एसिटोफिनोन बनता है। तो हम, तो हमें यहाँ से ये आइडिया हो गया कि हमारा बी कंपाउंड क्या होगा, बी कंपाउंड हमारा एसिटोफिनोन होगा, ठीक है। B on reaction with iodine and KOH gives C and yellow compound D, मतलब आइडोफॉर्म वाली इसकी रिएक्शन होगी, ठीक है। तो आइडोफॉर्म रिएक्शन जब इसकी होगी तो क्या क्या बनेगा, तो यहाँ पर बन जाएगा दैट इज सी ओ, इसकी ऑक्सीडेशन कर देंगे, इस सी ओ के साथ ओ एन ए लग जाएगा, ठीक है। और साथ में जो था C H three, this C H three, इसका बन जाएगा आइडोफॉर्म सी एच आई थ्री, ठीक है। तो ये हमारे सी एंड डी हो गए। अब बात है सिर्फ ए कंपाउंड की, तो ए क्या होगा? अब देखिए ये जो रिएक्शन उन्होंने बताई है dilute sulphuric acid and mercuric sulphate, ये कौन सी रिएक्शन है? ये हम रिएक्शन करते हैं अल्काइंस, तो हम क्या यूज करते हैं, अल्काइंस यूज करते हैं, ठीक है। अल्काइंस से क्या बनाते हैं, एल्डिहाइड और ketones by their reaction with dilute sulphuric acid and mercuric sulphate. तो हमें सी एट एच सिक्स फॉर्मूले का अल्काइन बनाना होगा, यानी कि बेंजीन, बेंजीन जब बनाएंगे तो ये क्या बन गया, सी सिक्स एच फाइव बन गया, ठीक है। तो साथ में इसके क्या लगेगा, C triple bond C H, ठीक है। तो ये हमारा ए कंपाउंड बनेगा। तो इन सभी की कंप्लीट जो रिएक्शंस हैं वो मैं आपको एक बार यहाँ पर भी दिखा देता हूँ। तो ये हमारा ए कंपाउंड बन गया, ये बन गया B that is the acetophenone, और सी में सॉरी यहाँ पर एन ए की जगह पर के आएगा क्योंकि हमने के ओ एच ऐड किया है, ठीक है। और ये बन गया हमारा D that is the iodoform, ठीक है। तो ये इन सभी की रिएक्शन होगी। तो सबसे पहली रिएक्शन में ये बनाएगा यहाँ पर एसिटोफिनोन, ठीक है।
और बेंजीन से भी एसिटोफिनोन हम बना सकते हैं और एसिटोफिनोन की reaction with iodine and KOH, वहाँ से हमें मिलेगा पोटाशियम बेंजोएट एंड यहाँ पर आइडोफॉर्म, ठीक है। तो ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स आपको दी जाती हैं। तो मेन पॉइंट क्या है कि ये रिएक्शंस आपको याद होनी चाहिए। तो हमने वन शॉट वीडियो में सभी रिएक्शंस आपके साथ एक्सप्लेन की हैं, तो ये सभी रिएक्शंस वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। बट इस वीडियो को ध्यान से, से आप लोगों ने सुनना है तो आपको याद हो जाएंगी, अच्छे से याद हो जाएंगी, ठीक है। क्लियर है अभी ये प्रॉब्लम? तो ऐसी प्रॉब्लम आती है, ये आपको, अ, थ्री मार्क्स से लेकर फोर मार्क्स के बीच प्रॉब्लम बना सकते हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। इसके बाद एक और ऐसी प्रॉब्लम है, complete the following sequence of the reaction, ठीक है। तो सबसे पहले है acetone reacting with barium hydroxide, तो क्या बनेगा? अब देखिए ये याद होगा तो ही आप आंसर्स बता पाएंगे, अगर आपको पता है तो नीचे साथ में ही कमेंट करें जल्दी से फटाफट, ठीक है। तो एसीटोन जब रिएक्ट करता है बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ तो कौन सी रिएक्शन होती है? That is the aldol condensation, ठीक है। तो अल्डोल कंडेंसेशन में क्या होता है, ऐसे दो मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ेंगे, ठीक है, कंडेंस हो जाएंगे, एक दूसरे के साथ जुड़ जाएंगे। तो क्या होगा, यहाँ पर जो अल्फा हाइड्रोजन है ये इसके पास आ जाएगी, तो यहाँ पर OH बन जाएगा, so this becomes the OH, ठीक है। और ये वाला सी एच थ्री ऐसे ही रहेगा यहाँ पर, और इस C के साथ ये यहाँ से C जुड़ जाएगा, C H two C O C H three, ठीक है। तो ये आपका बन गया ए कंपाउंड, ठीक है। अब इसको हमने किया है हीट, तो हीट करेंगे, यहाँ से OH रिमूव हो जाएगा, ये वाला जो OH और यहाँ से एक हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा C H three C double bond C H, और बाकी का सब कुछ वैसे का वैसा ही रहेगा, डिहाइड्रेशन हो गई इसकी, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा बी कंपाउंड, ठीक है। ये था A compound and this is the B compound. अब इसकी हमने रिएक्शन करवाई है with iodine and NaOH, that is the iodoform reaction. तो आइडोफॉर्म रिएक्शन इस पर इफेक्ट करती है C H three C O group पर, तो यहाँ से इसे ब्रेक करेंगे तो ये हमारा क्या बन जाएगा, इसकी ऑक्सीडेशन कर दें, बाकी सब कुछ एज इट इज ही रखेंगे, ठीक है। ये सभी बॉन्ड्स वगैरह डबल बॉन्ड, और ये सी ओ के साथ लग जाएगा ओ एन ए, ठीक है, और सी एच थ्री का क्या बन जाएगा, आइडोफॉर्म बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से मिलेंगे सी एंड डी। क्लियर है अभी? तो ए का हमने बताना है I U P A C name, इसका आप लोगों ने I U P A C name बताना है। तो इस साइड से शुरू करेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो ये हमें, तो ये हमारे पास क्या नाम बन जाएगा, four hydroxy four methyl pentane two, ठीक है। तो क्योंकि हमने यहाँ से शुरू किया थ्री फोर फाइव, तो फोर पोजीशन पर हाइड्रोक्सी और फोर पर ही है मिथाइल पेंटेन टू, ठीक है। तो ये हमें कुछ रिएक्शंस इस तरह से मिलने वाली हैं। तो सभी रिएक्शंस आपकी हुई हुई हैं ऑलरेडी, बस आप लोगों ने इसकी प्रैक्टिस करनी है। क्लियर है? तो आगे चलते हैं। इसके बाद एक और ऐसी ही प्रॉब्लम है कि an organic compound A A having the molecular formula C4H8O gives the orange red precipitates with 2,4-DNP region. अब देखिए 2,4-DNP रीजन के साथ ऑरेंज रेड प्रेसिपिटेट्स हैं, मतलब इसमें क्या होगा, CO ग्रुप होगा, यानी कि या तो ये एल्डिहाइड है या फिर ये, अ, ketone है। It does not reduce the Tollens reagent, ठीक है, ये टोलेंस रीजेंट को नहीं रिड्यूस करता, मतलब ये क्या है, ये एक ketone है, ये तो श्योर हो गया, ठीक है। But gives the yellow precipitates of the iodoform on heating with NaOH and I2. Iodoform इसमें रिएक्शन हो रही है, मतलब इसमें मिथाइल ketone ग्रुप जुड़ा है, तो ये ग्रुप इसमें जुड़ा हुआ है। टोटल है यहाँ पर चार कार्बन, तो आगे हम इस साइड पर दो कार्बन और यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका एक बनाकर देखते हैं ketone, तो ये बन रहा है, इसमें हाइड्रोजन एक बार हम यहाँ पर देख लेते हैं, तीन और तीन छः और दो आठ, तो यही फार्मूला यहाँ से बन रहा है अभी तक, तो ये हमारा हो सकता है कंपाउंड। आगे देखते हैं, compound A on reduction with sodium borohydride gives the compound B. अगर इसकी हम करेंगे रिडक्शन, ठीक है, तो रिडक्शन होकर क्या बनता है, यहाँ पर अल्कोहलिक ग्रुप बन जाएगा, OH बन जाएगा। सो C H three, C H two, C O H और यहाँ पर भी हाइड्रोजन जुड़ जाएगा। So this we obtain the alcohol, ठीक है, which undergoes dehydration reaction on heating with concentrated sulphuric acid to form the compound C, ठीक है। तो अगर हम इसकी डिहाइड्रेशन करवाते हैं, ठीक है, इसको हीट करते हैं, इसकी डिहाइड्रेशन करवाएँ, तो डिहाइड्रेशन में क्या होता है, यहाँ से OH और इसका हाइड्रोजन रिमूव कर देंगे, तो डिहाइड्रेशन मतलब कि वाटर यहाँ से बाहर निकलेगा और हमें अल्कीन मिल जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा, ये बन गया हमारा ब्यूटीन, ठीक है। Now compound C on ozonolysis, ठीक है, to form the compound C, this is our compound C. Ozonolysis gives two molecules of ethanol, तो हम इसका मतलब हमने बिल्कुल ही यहाँ पर अब तक सही किया है, क्योंकि ओजोन के साथ, अ, अ, रिएक्शन होकर यहाँ से ब्रेक होता है, तो यहाँ से ब्रेक होकर दोनों साइड पर दो दो कार्बन है, तो हमें दो मॉलिक्यूल्स इथेनॉल के मिल जाएंगे, तो यहाँ से इथेनॉल बन जाती है, ठीक है, क्लियर है। तो यही हमारा ये पूरी बन जाएगी sequence. So this is the A compound, this is the compound B and this is the compound C. उन्होंने कहा है कि आइडेंटिफाई कीजिए ए बी और सी को, वो तो काम हो गया। राइट देयर स्ट्रक्चर्स, वो भी हो गया। Write the reaction of the compound A, जो कंपाउंड ए है हमारा, with the this one that is the iodoform and with the NaBOH, तो N A B H four वाली तो हो गई, इसकी रिएक्शन हमें आइडोफॉर्म के साथ है लिखनी, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आइडोफॉर्म के साथ क्या होगा कि यहाँ पर ऑक्सीडेशन होकर बन जाएगा सी ओ ओ एन ए और एक बन जाएगा सी एच आई थ्री। तो ये हमने बहुत बार पहले ही रिएक्शन की हुई है, तो ये सभी आप लोगों के आंसर्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो मतलब अगर आपको जानकारी है तो वन बाय वन आप लोग स्टेटमेंट को रीड कर कर अंडरस्टैंड करें तो बिल्कुल आराम से ये सभी आंसर हो जाएंगे। अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो मैं इसकी एक प्रैक्टिस पीडीएफ आपको ज़रूर दूंगा, ठीक है, बट विदाउट आंसर्स होगी क्योंकि आप लोगों ने अब खुद प्रैक्टिस करनी है, आपके पास अभी भी काफ़ी टाइम है, ठीक है। तो आंसर्स आप लोगों को यहाँ से पता चल जाएंगे। क्लियर है? तो आगे चलते हैं। एक और ऐसी problem, an alkene A with molecular formula this one on ozonolysis gives a mixture of two compounds B and C. अब देखिए B and C या तो एल्डिहाइड और कीटोन्स हो सकते हैं, ठीक है। अब उसके बारे में आगे देखते हैं। Compound B gives positive Fehling test. So मतलब बी के बारे में क्या पता चल रहा है, बी इज एन एल्डिहाइड, ठीक है, क्योंकि उसमें हो रहा है Fehling solution test and also forms the iodoform. तो आइडोफॉर्म भी हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर अगर आपको याद होगा, मैंने आपको बहुत बार ये वीडियोस में बताया है कि एल्डिहाइड जो आइडोफॉर्म रिएक्शन शो करता है, एक ही एल्डिहाइड है दो कार्बन वाला, क्योंकि हमें C H three C O group चाहिए होता है, ठीक है ना। अगर हमें आइडोफॉर्म रिएक्शन शो करनी है तो एल्डिहाइड बनाना है तो हम यही बना सकते हैं, यहाँ पर हाइड्रोजन लगा दें, ठीक है। तो बी कंपाउंड तो आई थिंक के हो गया हमारा confirm. Compound C does not give Fehling test but forms the iodoform. तो कंपाउंड सी क्या बनेगा फिर, that is the ketone, but उसमें भी आइडोफॉर्म होता है तो वो भी एक मिथाइल ketone होगा। अब ये तो होगा ही, आगे देखते हैं क्या हो सकता है। अब देखिए टोटल कार्बन कितने हैं, पांच कार्बन है, अल्कीन में पांच कार्बन है टोटल, दो तो यहाँ पर लग गए, बाकी कितने बचे तीन, तो यहाँ पर एक और लगा देते हैं। तो ये हमारा सी हो सकता है, ये हमारा बी हो सकता है, ठीक है। अब ए रह गया, अब ए की स्ट्रक्चर अब हम यहाँ पर बनाते हैं। तो ए है हमारा पांच कार्बन वाला अल्कीन, ठीक है, ये हो गए पांच कार्बन, एक बना दो कार्बन वाला एल्डिहाइड, एक बना है यहाँ पर तीन कार्बन वाला ketone. अब देखिए अगर मैं इसकी स्ट्रेट चेन बना देता हूं तो हमें दोनों ही यहाँ पर मिलते एल्डिहाइड। तो मुझे क्या करना होगा, दो कार्बन और बीच में हम रखेंगे डबल बॉन्ड, ठीक है, और एक कार्बन यहाँ पर लगाएंगे। ऐसा क्यों किया, क्योंकि जब यहाँ से ब्रेक होगा तो इस साइड का बन जाएगा हमारा ketone और इस साइड का हमारा बन जाएगा एल्डिहाइड, ठीक है। तो आपका ए जो कंपाउंड है उसका फॉर्मूला कुछ ऐसा बनेगा, यहाँ पर आप लोग हाइड्रोजन अटैच कर देना, ठीक है। तो ये आपके ए का यहाँ पर बनेगा फॉर्मूला, ठीक है, क्लियर है अभी। तो ये ए बी सी डी हो गए। Write the reactions for the ozonolysis and formation of the iodoform of B and C. इतनी अंडरस्टैंडिंग होगी ना कि हमने कंपाउंड कैसे चूज किया, अब इनकी रिएक्शंस आप लोग सभी यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं, वो मैं आपको दिखा देता हूँ क्या होगी इन सभी की रिएक्शंस, ठीक है।
तो रिएक्शंस इनकी कुछ ऐसी बनेगी। So this is the compound A हमारा बन गया, ये दोनों बी और सी बन गए। इसकी ओजोनोलाइसिस करेंगे, पहले ऑप्शन में ओजोन फिर अगले ऑप्शन में जिंक एंड वाटर ऐड करते हैं, तो ये दोनों हमारे बी एंड सी मिल जाएँगे, ठीक है। और बाद में बी एंड सी की आइडोफॉर्म के साथ रिएक्शन करेंगे, ये सी एच थ्री का हम बना देंगे आइडोफॉर्म, और एक कार्बन वाला यहाँ पर एसिड सोल्ट, इसका भी, इसका दो कार्बन वाला एसिड सोल्ट, ठीक है। बाकी येलो प्रेसिपिटेट और एच आई साथ में चाहे ना भी शो करें फिर भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है। क्लियर है अभी? तो ऐसे आप लोगों को आंसर्स को एक्सप्लेन करना है, ओके भाई। तो आगे चलते हैं। Write the structures of the A B C D in the following reaction. ये S N C L two H C L वाली ये कौन सी रिएक्शन है, आपको नाम पता होना चाहिए। ये है स्टीफन रिडक्शन। क्योंकि नाम याद रखेंगे तो आपको बार बार याद रहेगा। अब स्टीफन, अ, अ, रिडक्शन का क्या काम होता है, वो सी एन ग्रुप को चेंज कर देती है एल्डिहाइड ग्रुप में। तो क्या बन गया, C H three C H O. Clear है अभी? अब C H three C H O में आप ऐड कर रहे हैं डिल्यूट एन ए एच, तो ये क्या करता है, ये करता है अल्डोल कंडेंसेशन। ये क्या करेगा, अल्डोल कंडेंसेशन। तो C H three C H O की अल्डोल कंडेंसेशन करें तो ये है ग्रुप, ठीक है। तो इसमें एक ऐसा और मॉलिक्यूल हमने जोड़ देना है C H three C H O का, तो यहाँ पर आ जाएगा हाइड्रोजन, तो ये बन गया C H three C H, यहाँ पर लग गया ओ एच, और ये सी एच टू यहाँ पर आकर जुड़ जाएगा। So this is our B compound, ठीक है। तो this is our B compound. B को हीट करेंगे तो इसकी डिहाइड्रेशन होकर यहाँ से ओ एच बाहर निकल जाएगा। So this becomes the C H double bond C H C H O. एक यहाँ से ओ एच गया और एक यहाँ से हाइड्रोजन गई, डिहाइड्रेशन होगी। ये आई थिंक हम दूसरी तीसरी बार इस रिएक्शन को एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो काफ़ी ज़्यादा बार ये रिएक्शन आती है, ठीक है। और ए में हमने एच सी एन ऐड किया, this is the nucleophilic addition reaction. तो क्या होता है एच सी एन के वक्त, C H three C O H है, इसमें एच सी एन जाएगा तो सी एन अटैक करेगा यहाँ पर सी पर, और जो हाइड्रोजन है वो आपका अटैच हो जाएगा इस ओ के साथ, ठीक है। तो हमें क्या मिल जाएँगे, साइनोहाइड्रिन्स यहाँ से मिल जाएँगे। ये बन गया ओ एच, ठीक है। तो यहाँ पर जुड़ जाएगा सी एन, ठीक है। So we get the cyanohydrin. Clear है। तो हमें डी ऑप्शन, ये हमारा डी रिजल्ट हो गया, ठीक है। तो ऐसे आपको ये सभी आंसर्स यहाँ से बताने हैं, क्लियर है, ठीक है। सो आई होप कि आपको अंडरस्टैंडिंग हो रही है, याद हो रही हैं रिएक्शंस, तो आप लोगों ने ध्यान से सुनना है, सुनने पर ही आपको सब कुछ अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। तो आगे चलते हैं, फिर से ऐसी ही प्रॉब्लम, मैं आपको ऐसी प्रॉब्लम्स इसलिए, अ, करवा रहा हूँ क्योंकि आई थिंक के बाकी सभी चीज़ें तो हमारी वन शॉट वीडियो में ही हो जाती हैं, ये कुछ स्पेशल प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि बहुत बार एग्जाम में आती हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए, अ, मतलब अंडरस्टैंड करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
An alkene with the molecular formula C5H10 on ozonolysis gives a mixture of two compounds B and C. Compound B gives the positive Fehling test and also reacts. ये प्रॉब्लम हमने ऑलरेडी सोल्व की हुई है, ये वाली सेम आ गई है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को आंसर्स याद हैं तो इसे रोककर आप लोग इसके आंसर्स बताएँ नीचे कमेंट बॉक्स में सिर्फ ए बी सी के बारे में बता दें कि क्या होगा ए, क्या होगी बी, क्या होगी सी, ठीक है। क्लियर है अभी? तो आगे चलते हैं हम। A and B are two functional isomers of compound this one, ठीक है, इसके फंक्शनल आइसोमर्स हैं। On heating with NaOH and I2 यानी कि iodoform test, that isomer A forms the yellow precipitates, मतलब जो आइसोमर ए है उसमें क्या होगा, उसमें C H three C O group होगा, इतना तो श्योर हो गया। अब ये नहीं पता एल्डिहाइड है ketone है क्या है, ठीक है। Whereas B does not form any precipitate, मतलब बी में ऐसा बिल्कुल नहीं होता, मतलब बी जो है वो प्रोबेबली क्या हो सकता है, बी कुछ ऐसा हो सकता है, ठीक है, कि बी हमारा एक एल्डिहाइड हो सकता है जो कि मिथाइल ketone ना हो, मतलब C H three C O ना हो, क्योंकि फिर इसमें आइडोफॉर्म टेस्ट बिल्कुल नहीं शो होगा। तो ये हमारा बी बन रहा है, तो ए में अगली कार्बन यहीं पर रखेंगे तो ये हमारा ए बन जाएगा, ठीक है। तो write the formula of A and B. तो मतलब एक आपको आइडोफॉर्म रिएक्शन की जानकारी के साथ आप ऐसे फार्मूले को यहाँ पर आइडेंटिफाई कर सकते हैं, सिंपल सा काम है, ठीक है। आगे चलिए तो चलते हैं, चलो। An organic compound A having molecular formula this one gives the negative Tollens test, ठीक है। It means that it is a ketone, तो क्या बन जाएगा, ये ketone बन जाएगा। वैसे आगे देखते हैं पहले, forms the N pentane on Clemmensen reduction, ठीक है। क्लेमेंसन रिडक्शन करने पर वो क्या बनाता है, एन पेंटेन बनाता है, ठीक है। तो मतलब वो स्ट्रेट चेन ketone है, ठीक है। So this is the straight chain ketone, क्योंकि एन पेंटेन मतलब उसकी एक स्ट्रेट चेन बन रही है, तो हमारा ketone भी स्ट्रेट चेन बनेगा। But does not give iodoform test, मतलब उसमें C H three C O group present नहीं है, मतलब सी ओ ग्रुप एंड पर नहीं आएगा, बीच में कहीं पर रख देंगे। आइडेंटिफाई ए और सभी रिएक्शंस बताएं। तो पांच कार्बन की स्ट्रेट चेन बना लें, बिल्कुल ये तो सिंपल है। स्ट्रेट चेन बनानी है, C H three C O नहीं करना, मतलब यहाँ पर भी नहीं सी ओ रखना, यहाँ पर भी नहीं, तो यहाँ पर रख सकते हैं। तो ये आपका फार्मूला बन जाएगा, this is the ketone. अब इसकी सभी रिएक्शंस बतानी है, वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो ए हमारा बन जाएगा पेंटेन थ्री ओन, रिएक्शन तो एक ही हुई है, that is the Clemmensen reduction. उसमें क्या होता है, जिंक एंड मरकरी की अमलगम के साथ हम ऐड करते हैं यहाँ पर एच सी एल, तो क्या हो जाता है, ये C O group C H two यानी कि हाइड्रोकार्बन चेन सिंपल अल्केन बना लेता है। ऐसी एक और रिएक्शन होती है वोल्फ किश्नर रिडक्शन, उसका भी काम सेम ही होता है, ठीक है। उसमें ऐड किया जाता है hydrazine and K O H in the in the glyco, ठीक है। वो भी अगर कहीं आई तो आगे मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। क्लियर है अभी? तो आगे चलते हैं। A, B and C are three non cyclic, non cyclic हैं functional isomers of a carbonyl compound with molecular formula this one. Now the isomer A and C give positive Tollens test, मतलब A और C क्या हो गए, एल्डिहाइड, एल्डिहाइड, ठीक है, चार कार्बन वाले aldehydes हैं। Where isomer B does not give the Tollens test but gives the positive iodoform test, मतलब ये एक ketone है जिसके पास के C H three C O group है, ठीक है, मतलब के मिथाइल ketone है बी वाला, ठीक है। Isomers A and B on reduction with zinc, this is the Clemmensen reduction, gives the same product D. तो A और B का सेम प्रोडक्ट मिलता है D. Write the structure of A B C D, ठीक है, और इनमें से कौन सा isomer which is least reactive towards the addition of HCN होगा। अब देखिए A and C are aldehydes, ठीक है, और A और B का सेम अल्केन बनता है। तो पहले हम B को बनाते हैं। B क्या था, ketone था, ठीक है, और ketone भी कौन सा था जिसके पास होगा मिथाइल ketone ग्रुप, ठीक है। तो ये ग्रुप है, तो मतलब आगे हम ऐसे दो कार्बन ऐसे ही जोड़ सकते हैं और तो कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये हमारा बी हो गया ketone. अब देखिए ए एंड बी का सेम प्रोडक्ट है विद this one, मतलब इन दोनों का प्रोडक्ट क्या बनेगा, सिंपल ब्यूटेन बन जाएगा यहाँ पर। तो हमारा ए भी फिर क्या होगा, एक एल्डिहाइड बना देते हैं, ठीक है, चार कार्बन वाला, तीन और ये बन गया चार, ठीक है। अब बचा हमारा सी, सी भी एल्डिहाइड है, ठीक है, सी एल्डिहाइड है बट उसका प्रोडक्ट कुछ अलग बन रहा है, ठीक है, बट वो है एक एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड बनाते हैं, ऐसे करते हैं, यहाँ पर सी एच ओ रख लेते हैं, तीन कार्बन की चेन रखकर एक कार्बन यहाँ पर रख लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारे प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। बाकी हम आगे एक बार अच्छे से इसको ऑब्जर्व है कर लेते हैं। तो सेम प्रोडक्ट जो डी बन रहा है, डी क्या बनेगा, वो सिंपल ब्यूटेन बनेगा, ठीक है। क्लेमेंसन रिडक्शन मैंने आपको दिखाई थी अभी कि क्या होती है वो, इन दोनों का ही हमें सेम प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है। तो out of A B and C isomer which one is least reactive toward addition of H C N. H C N की एडिशन के लिए ketones are least reactive, ठीक है, aldehydes are more reactive, और ये आंसर हमारा बी हो जाएगा। तो यही हमारी स्ट्रक्चर्स आ रही हैं, ये हमारे सही हैं सभी आंसर, ठीक है। तो बी हमारा आंसर हो जाएगा जो कि लीस्ट रिएक्टिव होगा। क्लियर है अभी? तो ऐसी प्रॉब्लम्स भी आ जाती हैं आपको, क्लेमेंसन रिडक्शन और बाकी सभी चीज़ों के साथ रला मिलाकर ये प्रॉब्लम बनाई गई है। ओके अभी आई थिंक कि आपकी अब अच्छे से प्रैक्टिस हो गई होगी, ठीक है। फिर भी कोई डाउट्स हैं तो आप लोग नीचे कमेंट्स में बताते रहिए। आगे चलते हैं, जो रिएक्शन के बारे में मैं आपसे बात कर रहा था वही रिएक्शन आ गई। This is the Wolff Kishner reduction, ठीक है, वोल्फ किश्नर रिडक्शन, ठीक है। इसमें क्या होता है, सेम रिजल्ट यहाँ पर अटैच हो जाएंगे hydrogens, so we get the C H three, C H two, C H three, simple alkane मिल जाएंगे। यहाँ पर एन एच टू जुड़ेगा, ठीक है, ये दोनों ऐड कर कर। फिर N A O H I two that is the iodoform, तो क्या बनेगा, इसका आइडोफॉर्म बना दें और यहाँ पर बना दें C O O N A, so C six H five, C O इसकी ऑक्सीडेशन हुई, ओ एन ए जुड़ गया और सी एच थ्री का बन गया आइडो, ठीक है। N A O H C A O, this is the decarboxylation, ठीक है, this is the decarboxylation reaction. Decarboxylation में क्या होता है, सी ओ टू यहाँ से रिमूव कर दें, इसका बना देंगे हाइड्रोकार्बन यानी कि अल्केन सी एच फोर, और ये जो एन ए और सी ओ वगैरह बाहर निकले हैं इनका बना देते हैं N A two C O three, ठीक है। क्लियर है अभी? तो ऐसी सिंपल सी रिएक्शंस भी आपसे पूछी जा सकती हैं। तो आगे चलते हैं। Again the addition of H C N, तो ये मैंने आपको बताया था, यहाँ पर जुड़ेगा सी एन और यहाँ पर जुड़ेगी हाइड्रोजन, तो क्या बन जाएगा, this one we get this, O के साथ जुड़ गया एच और यहाँ पर जुड़ जाएगा सी एन, ठीक है। और ये फिर से आ गई हमारी डिकार्बोक्सिलेशन, इसको हटा दें तो ये सिंपल क्या बन जाएगी, benzene, so we get the benzene और प्लस में इसका बन जाएगा N A two C O three. तो रिएक्शंस अगर आपको याद हैं तो और अच्छे से याद हो जाएंगी। अब ये कौन सी रिएक्शन ये बताइए, ये हमने एक रिएक्शन मैंने आपको बताई थी स्टीफन रिडक्शन, ठीक है। स्टीफन रिडक्शन में हम क्या यूज़ करते हैं, S N C L two with H C L, ठीक है। अब उसकी जगह पर हम ये भी यूज़ कर सकते हैं D I B L H, that is the di isobutyl aluminium hydride. इन दोनों का सेम काम है, ठीक है, ये भी सेम काम करता है और S N C L two H C L ये भी सेम काम करता है। क्या काम करते हैं दोनों, सी एन का यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप बना देते हैं, ये एल्डिहाइड बनाने के लिए बरती जाती है रिएक्शन, यूज़ की जाती है, तो यहाँ पर बन जाएगा C H O group. Clear है अभी, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड इसका नाम है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। अब है यहाँ पर बेंजीन के ऊपर जुड़े हैं दो कार्बन और उसकी ऑक्सीडेशन कर रहे हैं। अब देखिए इस रिएक्शन में क्या आपने इंपॉर्टेंट याद रखना है, चाहे यहाँ पर दो कार्बन हो, तीन कार्बन हो, चाहे एक कार्बन हो, सभी केसेस में हमें ऑक्सीडेशन कर कर यहाँ पर बनाना है वन कार्बन वाला, जो कार्बन डायरेक्टली अटैच है बेंजीन के साथ उसकी ऑक्सीडेशन करनी, इस कार्बन की ऑक्सीडाइज होकर यहाँ पर बन जाएगा एसिड सॉल्ट, और इसको बाद में हमने इसमें ऐड किया है कोई भी डिल्यूट एसिड, तो यहाँ पर के पॉजिटिव की जगह पर हाइड्रोजन जुड़ जाएगा तो हमें बेंजोइक एसिड मिल जाएगा। बस ये बात का ध्यान रखना है, इस कार्बन के पास हाइड्रोजन होना चाहिए, जब तक इस कार्बन के पास हाइड्रोजन है तो इसकी ऑक्सीडेशन होती रहेगी, बाकी कार्बन वहां से रिमूव हो जाएंगे, उनका कुछ और बन जाएगा।
अब C R O three C R O three क्या काम करता है? This is the mild oxidising agent ठीक है? तो ये यहाँ से हाइड्रोजन और यहाँ से हाइड्रोजन रिमूव कर कर हमें क्या बना देगा? यहाँ पर एक ketone बना देगा। तो ये आपका पहले बनेगा ए प्रोडक्ट। अब इसकी रिएक्शन हो रही है, ये कौन सी चीज़ है? This is the semi carbazide ठीक है? तो सेमी कार्बाजाइड्स के साथ कैसे रिएक्शन करते हैं? ये जो हाइड्रोजन है दोनों और ये जो ऑक्सीजन है, ठीक है? और सॉरी यहाँ पर बेंजीन बिल्कुल नहीं आएगी, ये बेंजीन नहीं है, ठीक है? ओके, अब क्या रिएक्शन होगी? अब ये जो ऑक्सीजन उतर जाएगा ऊपर से और ये जो N है ये यहाँ पर जुड़ेगा विद डबल बॉन्ड और इस N के साथ बाकी जो कुछ है वो सब कुछ ऐसे ही रहेगा, N H C O N H two, clear है? तो ऐसे होती है इनकी रिएक्शन। सेमी कार्बाजाइड्स या फिर और भी बहुत सारे अमोनिया एंड डेरिवेटिव्स की होती हैं रिएक्शंस, वो आप लोगों ने ज़रूर रीड आउट करनी है। क्लियर है? तो आगे चलते हैं। Reaction with NaCN and HCl। तो देखिए NaCN HCl is same as the HCN, ठीक है? तो NaCl HCl को ही रिएक्ट करवाकर HCN बनाया जाता है, हाइड्रोजन साइनाइड। तो वो इस CHO group पर अटैक करेगा जो हमारा एल्डिहाइड ग्रुप है, ठीक है? तो एल्डिहाइड में क्या होता है, C और H था, C के साथ जुड़ गया CN और ऑक्सीजन के साथ जुड़ गया यहाँ पर हाइड्रोजन, ठीक है? तो ये जो एल्डिहाइड ग्रुप है इस पर अटैक करेगा HCN। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है क्योंकि ये मोस्टली जो है वो स्टूडेंट्स की स्किप हो जाती है रिएक्शन, ठीक है? आर टू सी डी, ठीक है, जैसे हम यूज़ करते हैं ग्रिग्नार्ड रीजन, वैसा ही ये भी एक यहाँ पर यूज़ होने वाला है रीजन। इसका क्या काम है कि ये जो हमारा है यहाँ पर that is the acid chloride, इसका असाइल ग्रुप इस ग्रुप के साथ जाकर अटैच हो जाएगा। So C six H five C H two है, ठीक है, इसके साथ हम जोड़ देंगे सी ओ सी एच थ्री, ठीक है। तो ये ऐसे ये भी टू हैं, ये भी टू हैं, तो ये ऐसे दो बन जाएंगे। बाकी क्या बचा, सी डी के साथ दोनों यहाँ से जुड़ जाएंगे सी एल, ठीक है। और अब ये भी रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, that is the H V Z reaction, that is the Hell Volhard Zelinsky reaction of the carboxylic acids. तो क्या होता है कि जो अल्फा पोजीशन पर हाइड्रोजन है वो रिप्लेस हो जाता है विद the halogen, बस यही काम होना है, बाकी सब कुछ ऐसा ही रहेगा। सो सी एच थ्री सी यहाँ पर जुड़ जाएगा ब्रोमीन और बाकी सब कुछ एज it is ही रहेगा, ठीक है। तो ऐसे आपकी सभी रिएक्शंस यहाँ पर वन बाय वन रिवाइज होती रहेंगी, ठीक है। अभी क्लियर है? तो आगे चलते हैं।
अब है यहाँ पर हम एसिड की रिएक्शन करवा रहे हैं विद PCl5, तो क्या होगा, OH की जगह पर अटैच हो जाएगा Cl, तो ये बन गया C six H five C O C L, ठीक है। अब ये कौन सी रिएक्शन है, hydrogen with palladium supported over barium sulphate, this is the Rosenmund reduction, ठीक है। अगर आपको याद होगा हम चैप्टर को यही से ही मेनली शुरू करते हैं। तो ये क्या काम करती है, ये यहाँ पर Cl को हटाकर हाइड्रोजन जोड़ देती है, तो यहाँ से हमें एल्डिहाइड ग्रुप मिल जाता है। ये CO के साथ H लग गया, यानी कि CHO बन, ठीक है, क्लियर है अभी। फिर आगे है, हमने क्या किया, साइनाइड में ग्रिग्नार्ड रीजन ऐड किया, तो क्या होगा, सबसे पहले CH3 C के साथ यहाँ पर जुड़ेगा CH3 ग्रुप और N के का एक बॉन्ड ब्रेक कर कर MgBr लग जाएगा, ठीक है। अब इसमें हमने हाइड्रोलाइसिस की है, वाटर ऐड किया है विद एसिड, तो ये क्या करेगा, इस पूरे ग्रुप को हटा देगा और यहाँ पर O अटैच कर देगा, यानी कि ऑक्सीजन, तो हमें अल्टीमेटली यहाँ पर एक ketone मिल जाएगा। तो A हमारा क्या बन चुका है, दैट इज द ketone. अब इसकी रिएक्शन, ये अब कौन सी रिएक्शन, ये मैं आपको पहले भी दो बार बता चुका हूँ, ये कौन सी रिएक्शन है, क्लेमेंसन रिडक्शन। ये क्या करती है, ये इसको अल्केन में चेंज कर देती है, यहाँ पर हाइड्रोजन अटैच कर देती है, ऑक्सीजन हटा देती है, तो ये हमारा एक सिंपल अल्केन मिल जाएगा, सी बी प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है अभी। तो यहाँ पर उतार लेना ये वाले प्रोडक्ट्स, ये वाले रीजेंट्स, ठीक है। तो ऐसे आपकी ये रिएक्शन होने वाली है सिंपल सी, ठीक है। तो आगे चलते हैं। इसके बाद again so this is an this is an aldehyde भी है इसमें ग्रुप और कीटोनिक ग्रुप भी। अब ये कौन सी चीज़ है, ठीक है, सिल्वर के साथ दो अमोनिया जुड़े हैं, एक बना है complex, this is the Tollens reagent, ठीक है, आपको याद होना चाहिए, अगर नहीं याद है तो याद रख लें। This is the Tollens reagent. इसका क्या काम होता है, ये एल्डिहाइड ग्रुप को ही ऑक्सीडाइज करता है और अपना क्या बना लेता है, सिल्वर। तो मतलब क्या होगा यहाँ पर, तो बाकी तो सब कुछ ऐसे ही रहेगा, ये जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है इसकी ऑक्सीडेशन होकर यहाँ पर बन जाएगा that is the acidic group, और साथ में हमारा बन सकता है सिल्वर, तो क्योंकि ये होता है सिल्वर मिरर टेस्ट, ठीक है, for the detection of the aldehydes. Clear है। अब इसके बाद है सोडियम बोरोहाइड्राइड के साथ रिडक्शन कर रहे हैं। देखिए इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, अगर सोडियम बोरोहाइड्राइड है तो सिर्फ एल्डिहाइड और कीटोन्स में ही हाइड्रोजन ऐड होगी। अगर हम यहाँ पर यूज कर देते strong reducing agent lithium aluminium hydride Li जो वाला होता है, तो वो इस ग्रुप को भी ब्रेक कर देता, that is the ester group को भी यहाँ से ब्रेक कर देता, बट इससे ब्रेक नहीं होगा, ये इसको बस यहाँ पर अल्कोहल ग्रुप बना देगा, बाकी सारा मॉलिक्यूल ऐसा ही रहेगा सेम टू सेम।
ठीक है। तो ये कुछ बातें एक्स्ट्रा मैं आपको बता रहा हूँ, वो आप लोगों ने याद रखनी है। अब ये रिएक्शन डिल्यूट NaOH, ये कौन सी रिएक्शन हो रही है, दोनों aldehydes हैं, एक के पास अल्फा हाइड्रोजन है, दूसरे के पास नो अल्फा हाइड्रोजन है, तो ये कौन सी रिएक्शन है, क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन, ठीक है। ये रिएक्शन आपकी बनती है क्रॉस अल्डोल। तो ये जो है ये हाइड्रोजन इसको यहाँ पर कर देगा रिलीज, तो इसका जो सी एच ओ वाला ग्रुप है ओ का बन गया ओ एच, तो यहाँ पर जुड़ जाएगा C H two C H O, ठीक है। तो ऐसे आप लोगों ने सिंपली इन सभी रिएक्शंस को सोल्व आउट करना होता है, ठीक है। ओके, अभी तो चलिए आगे चलते हैं। Write the main product formed when the propanal, ठीक है, propanal reacts with the following two moles of the alcohol in the presence of dry HCl। देखिए प्रोपेनल है, दिस इज द प्रोपेनल, ठीक है। अब इसमें जब हम two moles of alcohol add करेंगे in the presence of dry HCl, तो क्या होगा, सबसे पहले तो जो है वो इस C के साथ एक OH जुड़ेगा, OCH3 जुड़ेगा, ये वाला ग्रुप OCH3, OR group यहाँ से, ठीक है, और फिर एक और जुड़ जाएगा, एक हाइड्रोजन ऐसे ही रहेगा, तो दो OCH3 ग्रुप यहाँ पर जुड़ जाएँगे और ये क्या बन जाएँगे, ये बन जाएगा एस्टल बन जाएगा, ठीक है। तो एस्टल्स क्या होते हैं, तो यहाँ पर एस्टल हमें ऑब्टेन हो जाएगा, ठीक है। डिल्यूट NaOH वाली आप लोगों ने खुद करनी है, this is the aldol condensation, ठीक है। क्या रिजल्ट मिलेगा अभी अल्डोल का, अल्डोल का रिजल्ट मैं आपको यहाँ पर बना देता हूँ। ये था हमारा प्रोपेनल, तो प्रोपेनल की इंपॉर्टेंट है अल्डोल कंडेंसेशन, ठीक है। इसमें एक ऐसा सेम और ऐड करते हैं, तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि अटैचमेंट इस कार्बन की होगी विद दिस कार्बन, ठीक है। तो क्या होगा, C H three C H two और यहाँ पर बन गया ओ एच, इसका हाइड्रोजन ऐसे ही रहा, ठीक है। एंड इसके साथ आगे ये वाला सी एच जुड़ेगा, सी एच ओ इसका, और ये जो था सी एच थ्री ग्रुप ये इस कार्बन के साथ हम इस साइड पर बना देंगे, ठीक है। तो प्रोपेनल आप लोगों ने याद रखना है, जो एल्डिहाइड के साथ वाला कार्बन होता है उसके पास जो अल्फा हाइड्रोजन है उसी के साथ ये पूरी रिएक्शन होती है अल्डोल कंडेंसेशन वाली। जो एंड वाला है चेन में वो बिल्कुल नहीं यूज करना, ठीक है। ये बात आप लोगों ने ध्यान में रखनी है, ठीक है। यहीं से मिस्टेक कर जाते हैं बच्चे। ओके, अभी तो ये बन गया एस्टल, ये बन गया आपका अल्डोल। अब हाइड्राजाइन के साथ तो reaction followed by heating with K O H in ethylene glycol, ये कौन सी रिएक्शन है अभी मैंने आपको बताया था, वोल्फ किश्नर रिडक्शन। तो वोल्फ किश्नर का रिजल्ट क्या होता है, वोल्फ किश्नर का रिजल्ट होता है सिंपल अल्केन। तो हमने तीन कार्बन वाला सिंपल अल्केन बना देना है थर्ड में, क्योंकि इसमें उसने सिर्फ आपसे आंसर पूछे हैं, ठीक है, write the main product only, reaction नहीं पूछी है, तो आपने सिर्फ इनके मेन प्रोडक्ट्स बताने हैं, ठीक है भी। तो आगे चलते हैं।
अब इसके बाद है कि डिस्टिंग्विश बिटवीन द फॉलोइंग। अब देखिए ये भी एक ketone है, ये भी एक ketone है। ketone ketone में तो डिस्टिंक्शन के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, only one option is there, that is the iodoform test. वो इसके पास C H three C O group है, so it gives the iodoform test with this one, but this does not give the iodoform test. अब इसमें, इसमें देखिए जो हमारा फॉर्मिक एसिड है, इट गिव्स दी एल्डिहाइड वाले सभी टेस्ट देता है, सो इट, तो ये क्या करेगा, टोलेंस रीजन के साथ ये शो कर देगा test, positive silver mirror test, but this does not give this test. ठीक है, तो ये मैंने नीचे एक्सप्लेन किया हुआ है कि heat the both compounds, this gives the yellow precipitate iodoform, add ammoniacal silver nitrate solution of the Tollens reagent, this gives the silver mirror while this does not. ठीक है, क्योंकि फॉर्मिक एसिड जो है उसकी अगर हम स्ट्रक्चर चेक करेंगे तो उसमें एल्डिहाइड ग्रुप भी प्रेजेंट होता है। ठीक है, इस साइड से एल्डिहाइड है और इस साइड से वो एसिडिक ग्रुप है, इसलिए हो जाती है रिएक्शन एल्डिहाइड वाली सारी। ठीक है, तो आगे चलते हैं। गिव ए सिंपल टेस्ट, फिर से वही, इसमें C H three C O group है, this gives the iodoform test, this does not give the iodoform test. Why is alpha hydrogen of the carbonyl compound is acidic in nature? क्योंकि जब हम उसको रिमूव कर लेते हैं अल्फा हाइड्रोजन, मतलब कि ये जो हाइड्रोजन जुड़ा है सी के साथ, जो C C double bond O के साथ जुड़ा है, ठीक है, अगर इसको रिमूव कर लें तो जो यहाँ पर एक आयन बनता है that is stabilized by the resonance, ये आयन बनता है। ठीक है, सो ये आयन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन से शेयर कर कर इस तरफ से ऐसे रेजोनेंस बनाकर स्टेबलाइज हो सकता है। देयरफॉर ये जो होती है कार्बन, ये जो होती है हाइड्रोजन, दैट इज कि यहाँ पर acidic in nature due to the resonance stabilization of the conjugate base, this is the, uh, conjugate base. ठीक है, तो ये आप लोग बता सकते हैं। क्लियर है अभी? तो रीजनिंग क्वेश्चंस तो मैंने आपको वन शॉट वीडियो में भी सभी क्वेश्चंस एक्सप्लेन किए हुए हैं। Give simple chemical test to distinguish between the following butanal and butan two one. तो आई थिंक कि, कि इसका आंसर तो आप लोगों को ज़रूर पता होगा, क्योंकि एक है एल्डिहाइड एक है ketone. तो एल्डिहाइड में हम क्या यूज़ कर सकते हैं, सिल्वर मिरर टेस्ट यानी कि टोलेंस रीजन टेस्ट या फिर फेलिंग सोल्यूशन टेस्ट, कोई भी यूज़ कर लें। और कीटोन्स में तो ये होंगे नहीं show. Benzoic acid and phenol, ये इंपॉर्टेंट है। बेंजोइक एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, उसमें आप लोगों ने ऐड करना है, सोडियम बाइकार्बोनेट ऐड कर सकते हैं, और भी ऑप्शंस हैं। ठीक है, तो जो हमारा ये पार्ट है, this is the first part में क्या यूज़ करेंगे, टोलेंस रीजन टेस्ट। ठीक है, butanal gives the silver mirror but butan two one does not. अब देखिए उसने हमें ये कहा है कि गिव दी सिंपल टेस्ट, तो ज़रूरी नहीं है आपने रिएक्शंस भी बतानी है, अगर आती है रिएक्शन तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। So now add neutral ferric chloride in both the solution. Phenol forms the violet colour but benzoic acid does not. Also benzoic acid के साथ अगर हम सोडियम बाइकार्बोनेट ऐड करेंगे तो हमें ब्रिस्क एफरसेंस मिलेगी कार्बन डाइऑक्साइड की, वो भी यूज़ कर सकते हैं रिएक्शन, ठीक है। ये भी सही है, वो भी सही है। <coughs> ओके, अभी तो आगे चलते हैं। Arrange the following in increasing order of their boiling point, ठीक है। अभी तक ऑर्डर वाली कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी, ये मैंने ऑलरेडी वैसे वन शॉट में काफ़ी कुछ इंक्लूडेड है, तो मैंने यही कोशिश की है कि वो सभी प्रॉब्लम्स आपकी अलग रहें और इसमें आपको कुछ अलग, कुछ एक्स्ट्रा प्रॉब्लम्स मैं आपके लिए बताऊँ। तो arrange the following in increasing order of their boiling points. तो बॉइलिंग पॉइंट्स के ऑर्डर में हमने इंक्रीज करना है। अब देखिए जो होते हैं यहाँ पर carboxylic एसिड, वो सबसे स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनाते हैं, उसके बाद अल्कोहल्स बनाती हैं, और सबसे वीक जो होता है वो यहाँ पर, अ, कीटोन्स या aldehydes के अंदर जो अट्रैक्शन होती है वो वाली होती है। तो सबसे लो इसका रहेगा, उसके बाद हाई दूसरे नंबर पर ये है, और सबसे ज़्यादा हाई इसका रहेगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर हमें मिल जाएगा। क्लियर है अभी, सिंपल है। तो आगे चलते हैं। Write the reaction involve in Etard reaction. तो इटार्ड रिएक्शन क्या होती है? इटार्ड रिएक्शन, इटार्ड रिएक्शन में हम क्या करते हैं, टोलुइन से बेंजाल्डिहाइड बनाते हैं, ठीक है। और दिस इज आवर टोलुइन, इसमें ऐड किया C R O two C L two, this is called chromyl chloride. क्या नाम है इसका? क्रोमाइल क्लोराइड। ये इसके साथ यहाँ पर जुड़ जाएगी दो हाइड्रोजन्स को रिप्लेस कर कर, ठीक है। अब इसकी हम कर देंगे अगले स्टेप में हाइड्रोलाइसिस, तो ये हमें मिल जाएगा बेंजाल्डिहाइड, ठीक है। इसको यहाँ पर ज्वाइन करवाना थोड़ा सा डिफिकल्ट काम है, वो आप लोगों ने ज़रूर करना है। ये दोनों ऑक्सीजन आप लोगों ने ऐसे ओपन कर देने हैं, ठीक है। और एक के साथ यहाँ पर हाइड्रोजन, जो यहाँ पर थे दोनों हाइड्रोजन, और साथ में सी एल टू, ऐसे ही रहेगा सी एल टू, ऑक्सीजन्स को अलग-अलग कर देना है, ठीक है। और दूसरे में पूछा था arrange the following in the increasing order of their reactivity towards the nucleophilic addition reaction. अब देखिए न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस में क्या होता है कि aldehydes are more reactive than the ketones. तो सबसे पहले, अ, ketone की रिएक्टिविटी सबसे लो है और एल्डिहाइड में जितने अल्काइल ग्रुप उसके पास ज़्यादा होंगे उतनी रिएक्टिविटी लो हो जाएगी। इसके पास जुड़ा है सी एच थ्री, इसकी रिएक्टिविटी लो हो गई, और जो हमारा सबसे होता है सिंपल एल्डिहाइड फॉर्मेल्डिहाइड, इसकी रिएक्टिविटी सबसे हाईएस्ट रहेगी, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई भी स्टेरिक हिंड्रेंस या फिर यहाँ पर इंडक्टिव इफेक्ट वगैरह नहीं होगा, तो इसकी रिएक्टिविटी सबसे हाई रहेगी, ठीक है। तो आगे चलते हैं।
इसके बाद है हमारे पास reaction that is P K A of this acid is lower than that of this acid. अब देखिए सबसे पहले आपको ये बात पता होनी चाहिए कि पी के ए अगर होगी लोअर तो मतलब क्या होगा, स्ट्रॉन्गर इज द एसिड, ठीक है। तो पी के ए लो वाला एसिड स्ट्रॉन्ग होता है, तो ये स्ट्रॉन्ग एसिड होगा बिकॉज ऑफ क्लोरीन। क्लोरीन का क्या होता है, माइनस आई इफेक्ट, ठीक है, इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग इंडक्टिव इफेक्ट के कारण ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो स्ट्रॉन्ग एसिड की पी के वैल्यू छोटी होगी, सिंपल सा आंसर है, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैंने आपके लिए स्पेशल प्रॉब्लम वैसे ऐड की है, आप लोगों ने ऑलरेडी ये प्रॉब्लम की हुई है, इसी वीडियो में मैंने आपको बताई। सी एन और ये क्या चीज़ है, बस यही मैंने आपको बताना है। ये क्या है, यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये है डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड। तो डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड को ऐसे भी बना सकते हैं, ये उसके फॉर्मूले को रिप्रेजेंट किया गया है, ठीक है। तो इसका क्या रिजल्ट था, यहाँ सी एन की जगह पर हमने एल्डिहाइड ग्रुप कर देना है सी एच ओ, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। ये स्टीफन रिडक्शन के साथ होती है रिएक्शन, ठीक है। तो ये आपको सभी आंसर्स यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन किए हुए हैं, ओके अभी, ठीक है। तो आगे चलते हैं। How will you convert the following in not more than two steps. अब आ गई आपके लिए कन्वर्जन। सबसे पहली बेंजोइक एसिड से बेंजल्डिहाइड। तो सोचिए, पहले आपको सोचना है अच्छे से कि बेंजोइक एसिड बना लें, दूसरी तरफ बेंजल्डिहाइड बना लें, तो हमें क्या करना चाहिए कि हम इसको चेंज कर सकते हैं। देखिए सिंपल सा काम है, बेंजोइक एसिड के पास ग्रुप होगा सी ओ ओ एच, इसकी जगह मैं अटैच कर दूंगा सी एल, और सी एल की जगह पर मैं अटैच कर दूंगा हाइड्रोजन। तो ये हमने दो स्टेप करने हैं। इसके लिए मैं क्या ऐड कर सकता हूँ, P C L five benzene साथ में खुद बना लेना, और इसके लिए क्या यूज़ करेंगे, रोजेनमुंड रिडक्शन, ठीक है, जो हाइड्रोजन, पैलेडियम, बेरियम सल्फेट वाली रिडक्शन है, ठीक है अभी। तो ऐसे ये सभी हो जाएंगी सिंपल सिंपल। मैं आपको एक बार यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो ये आपका यहाँ से हो जाएगा। S O C L two भी ऐड कर सकते हैं पी सी एल फाइव की जगह पर, that is the thionyl chloride. तो यहाँ पर सी एल जोड़ दिया, रोजेनमुंड रिडक्शन करेंगे तो बेंजल्डिहाइड मिल जाएगा। अगली है acetophenone, that that is this one. इसको बनाना है बेंजोइक एसिड, तो इसकी ऑक्सीडेशन करवाते हैं। ऑक्सीडेशन के लिए हम यहाँ पर आइडोफॉर्म वाला भी यूज कर सकते हैं, वो इसको ऑक्सीडाइज करेगा, सीओ का बना देगा सी ओ ओ एन ए। यहाँ पर हम कोई भी डिल्यूट एसिड ऐड करेंगे तो हमें मिल जाएगा बेंजोइक एसिड, बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। फिर है इथेनोइक एसिड, यानी कि दो कार्बन वाला इथेनोइक एसिड, उसका हमें बनाना है टू हाइड्रोक्सी इथेनोइक एसिड, मतलब हमें दूसरी पोजीशन पर ओ एच जोड़ना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले इसकी हम करवाएंगे क्लोरीन विद फॉस्फोरस रिएक्शन। ये कौन सी रिएक्शन थी, this is the H V Z reaction, मैंने आपको बताई थी, एक रिएक्शन हो चुकी है। तो यहाँ पर आ जाएगा दैट इज द हैलोजन। इसकी आगे रिएक्शन करवा देंगे के ओ एच एक्वस के साथ, क्योंकि एक्वस के ओ एच क्या करता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, क्लोरीन को चेंज कर कर ओ एच जोड़ देगा, तो ये हमारा प्रोडक्ट मिल जाएगा। ठीक है, मतलब वही सभी रिएक्शंस यूज होती हैं, बट आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, प्रैक्टिस की ज़रूरत है और कुछ नहीं है। ठीक है, how will you convert the ethanal to propanone. अब ये थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली बात होती है। इथेनल दो कार्बन है, हमें बनाना है प्रोपेनोन, तीन कार्बन वाला बनाना है। ठीक है, और दूसरा है टोलुइन टू बेंजोइक एसिड। ये तो हमारा सिंपल है, चाहे आप लोग इटार्ड रिएक्शन वगैरह यूज कर कर पहले बेंजल्डिहाइड बनाकर, या फिर टोलुइन की तो हम डायरेक्टली ऑक्सीडेशन करवा सकते हैं, उससे ही आपको बेंजोइक एसिड मिल जाएगा। तो ये देखते हैं, अगर हमें एक एक्स्ट्रा चाहिए यहाँ पर कार्बन, तो हमें ग्रिग्नार्ड रीजन की रिक्वायरमेंट होगी। तो ग्रिग्नार्ड रीजन क्या करेगा कि जो आपका एल्डिहाइड है, ठीक है, इसमें एक जोड़ देगा सी एच थ्री, तो इसका हाइड्रोजन ऐसे ही है, ऑक्सीजन के साथ वो जोड़ देता होता है एम जी बी आर। अब इसको रिप्लेस करेंगे तो हमें अल्कोहल मिल जाएगी। ठीक है, तो ये हमें अल्कोहल मिल गई है। अब अल्कोहल में हमारा एक्स्ट्रा तो ऐड हो गया है कार्बन, अब इसकी ऑक्सीडेशन करते हैं सी आर ओ थ्री के साथ, तो यहाँ से दोनों हाइड्रोजन हटाकर आपको आपका ketone मिल जाएगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल है, टोलुइन टू बेंजोइक एसिड, हमने strong oxidising agent K M N O four in the potassium hydroxide के साथ इसकी ऑक्सीडेशन करवा देनी है, और ये आपका बनेगा स्टेप नंबर वन, और ये दूसरा स्टेप है, इसमें आप लोगों ने डिल्यूट एसिड के साथ जो पोटेशियम आयन रिमूव कर कर हाइड्रोजन जोड़ देना है, तो ये भी हमने ऑलरेडी की हुई है। ठीक है भी, क्लियर है। तो प्रॉब्लम सभी सिंपल हैं, सभी वही सभी रिएक्शंस यूज होती हैं, बट आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है। बेंजोइक एसिड को चेंज करना है एनिलीन में, ठीक है, तो बेंजोइक एसिड को एनिलीन में चेंज करने के लिए आपकी ये जो रिएक्शन है ये आपकी बनेगी, ये आपको यहाँ पर एक अमाइंस की भी रिएक्शन साथ में ही यूज़ करनी पड़ेगी। तो हम सबसे पहले इसकी रिएक्शन अमोनिया के साथ करवाते हैं, तो ये बन गया हमारा बेंजेमाइड। बेंजेमाइड में ब्रोमीन एंड के ओ एच, अगर आप लोगों ने अमाइंस वाला चैप्टर किया हुआ है तो होफमैन ब्रोमोमाइड डिग्रेडेशन, ठीक है, तो होफमैन ब्रोमोमाइड डिग्रेडेशन वाली रिएक्शन यूज हुई है, वो यहाँ से सीओ को रिमूव कर देती है तो हमारा एनिलीन बन जाएगा। दूसरा है ब्रोमोमीथेन टू इथेनॉल, ठीक है, तो ब्रोमोमीथेन एक कार्बन है तो और यहाँ पर इथेनॉल है दो कार्बन, तो क्या करना होगा, सबसे पहले हमें एक एक्स्ट्रा सी ऐड करना, एक्स्ट्रा सी ऐड करने के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, केसीएन अल्कोहलिक। तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हुई, यहाँ पर सी एन जुड़ गया, इसकी हमने अब कर देनी है complete hydrolysis. Complete hydrolysis C N को चेंज कर देती है एसिड ग्रुप में सी ओ ओ एच। अब इसका हमने करना है रिडक्शन, ठीक है, reduction in the presence of strong reducing agent या फिर बोरेन, डाईबोरेन की प्रेजेंस में भी हो सकती है, तो वो इसको क्या चेंज कर देगा, वो इसको अल्कोहल में रिड्यूस कर देगा, ठीक है। तो ये भी रिएक्शन कुछ अलग सी है, ये भी आप लोगों ने जरूर याद रखनी है, ठीक है, क्लियर है अभी।
ओके, तो मैं आपको बता रहा हूँ, आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है, वीडियो को रोक कर करें, आप लोगों को इसकी अनसोल्ड फाइल मिल जाएगी, जैसे भी आप लोगों ने है आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, फिर ही आपको आएगा ये। सबसे अच्छा है कि आप इसको रोकें वीडियो को और ऐसे ही इसको स्क्रीन से सोल्व करते रहें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आपके पास का, काफ़ी ज़्यादा अभी तो टाइम है पेपर तक, तो आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो इस चैप्टर की वीडियो आई थिंक दूसरे चैप्टर से थोड़ी सी बड़ी बनेगी क्योंकि इसमें बहुत कुछ होता है एक्सप्लेन करने वाला, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम आप लोगों ने ज़रूर इसमें अपना इन्वेस्ट करना है, बट आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। आगे है कि aromatic carboxylic acid do not undergo Friedel Craft reaction, ऐसा क्यों नहीं होता, ठीक है। And P K A value of the four nitrobenzoic acid is lower than the benzoic acid. अब इसके आंसर क्या है कि एरोमेटिक जो होते हैं, because the carboxylic group is deactivating and catalyst aluminium chloride is a Lewis acid gets bonded to the carboxylic acid group, ठीक है। अब होता क्या है कि जो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, ठीक है, जो इसमें जुड़ा हुआ कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है, वो वो क्या करता है, वो एल्यूमिनियम क्लोराइड जो कि एक लुईस एसिड है उसके साथ ही अपने बॉन्ड्स बना लेता है, तो इसलिए फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन हो नहीं पाती, क्योंकि हम फ्रीडल क्राफ्ट में क्या यूज करते हैं, एज ए कैटलिस्ट यूज करते हैं एल्यूमिनियम क्लोराइड को। अगर वो खुद ही रिएक्ट हो गया तो फिर रिएक्शन तो हो नहीं पाएगी। P K A value of the four nitrobenzoic acid is lower, मतलब ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो स्ट्रॉन्ग क्यों है, स्ट्रॉन्ग है क्योंकि इसमें NO2 जुड़ा है, तो NO2 जुड़ने के साथ एसिड स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं because NO2 is an electron withdrawing group, ठीक है। ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, क्लियर है। तो ये इसकी कुछ बनेगी स्ट्रक्चर ऐसे है और इसके साथ जुड़ा है पैरा पोजीशन पर NO2 ग्रुप, ये इसे स्ट्रॉन्ग एसिड बनाता है। अगर इसकी जगह पर हम C H three O C H three जोड़ दें वो इसको वीक एसिड बनाएगा, ठीक है भी, क्लियर है। ऐसे ही है benzoic acid is stronger acid than the acetic acid due to the resonance stabilization, ठीक है। Methanal is more reactive towards the nucleophilic addition reaction than the ethanal, क्योंकि इथेनल में क्या होता है, प्लस आई इफेक्ट और steric hindrance. Give a simple test to distinguish between propanal and propanone. एक एल्डिहाइड है, एक है कीटोन, तो हम कोई भी यूज कर सकते हैं, टोलेंस रीजन वगैरह। अब देखिए बेंजोइक एसिड वाले का answer due to greater electronegativity of sp2 hybridized carbon, ठीक है। अब देखिए कि बेंजोइक एसिड में क्या है कि ये जो कार्बन जिसके साथ सी ओ ओ एच ग्रुप जुड़ा है, ये वाला carbon, this is the sp2 hybridized, तो उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, ठीक है। उसके कारण भी हो सकता है, या जो मैंने आपको बताया था रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन का भी आप लोग आंसर बता सकते हैं, इन दोनों में से एक आंसर बता देना, ठीक है भी।
Methanal is more reactive because of the carbonyl carbon of the methanal is more electrophilic than the ethanol. मतलब इथेनॉल में क्या होता है, यहाँ पर आएगा इथेनल, ठीक है, उसमें क्या होता है कि ये जो CO ग्रुप है ये सी एच थ्री अपना प्लस आई इफेक्ट दिखाता है और यहाँ के पॉजिटिव चार्ज को डिक्रीज कर देता है, इसीलिए मिथाइल ग्रुप होने के कारण उसकी रिएक्टिविटी डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। और थर्ड तो आप लोगों को पता ही है कि on heating with the Tollens reagent, ठीक है, propanal gives the silver mirror but propanone does not, ठीक है, because it is a ketone, ठीक है भी। और भी कोई भी आप लोग इसकी जगह पर दे सकते हैं टेस्ट, ठीक है। इसके बाद है arrange the following compounds in increasing order of their property, इनको एसिडिक करेक्टर में हमने करना है अरेंज, ठीक है। अब देखिए जब कोई, जब NO2 जुड़ा होगा तो this is the more acidic, ठीक है, और फ्लोरीन वाला भी एसिडिक होगा ज़्यादा देन दिस वन, और एक में है सिर्फ एक कार्बन वाला एसिड है, तो अब इसको आप लोगों ने ध्यान से देखना है, ठीक है। सबसे पहले एसिटिक एसिड सबसे वीक एसिड है और फॉर्मिक एसिड उससे स्ट्रॉन्ग है क्योंकि इसके पास कोई प्लस आई इफेक्ट वगैरह नहीं है, ठीक है, एक कार्बन है सिंपली, क्योंकि अल्काइल ग्रुप होंगे तो वीक कर देंगे। अब फ्लोरीन जुड़ा है, फ्लोरीन होता है इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप, तो ये एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज करता है, और NO2 का इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग इफेक्ट उससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है फ्लोरीन से भी, तो ये सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड रहेगा। So this is the very very important order, इसको आप लोगों ने जरूर याद रखना है, ठीक है। आगे है कि acetone, acetaldehyde, benzaldehyde, acetophenone, reactivity toward S C N. तो सबसे पहले एसिटोफिनोन और एसीटोन, ये दोनों हैं कीटोन्स, इसको रिएक्टिविटी लो रखेंगे और एल्डिहाइड की हायर होगी। अब जो दोनों यहाँ पर हैं ketone हैं, अगर है जुड़ी वहां पर बेंजीन रिंग, तो बेंजीन रिंग वाले की रिएक्टिविटी लो हो जाती है, तो सबसे लो रहेगी एसिटोफिनोन की। उसके बाद आएगा बेंजल्डिहाइड क्योंकि इसमें भी बेंजीन रिंग जुड़ी है, फिर आएगा acetone without benzene ring, ketone है इसलिए, और सबसे ज़्यादा यहाँ पर रिएक्टिव होगा एसिटल्डिहाइड क्योंकि वो एक एल्डिहाइड है। तो aldehydes are more reactive than the ketones, और जो एरोमेटिक होते हैं वो लो रिएक्टिव होते हैं, चाहे एल्डिहाइड हो चाहे हो कीटोन्स, ठीक है, क्लियर है अभी? तो आगे चलते हैं। Write the IUPAC name of this one, तो क्या नेम आएगा अभी? वन टू थ्री फोर, तो फोर है मतलब कि ब्यूट, ठीक है, थ्री इन टू ऑन, ठीक है, but three ene two one, ठीक है ना। ketone है टू पर जुड़ा है ऑन ग्रुप और थ्री पर आ गया था हमारा, अ, डबल बॉन्ड, ठीक है, उसके लिए हमने ईन लगा दिया, क्लियर है।
Give the chemical test to distinguish between this one, ethanal and propanal, this is again aldehyde and ketone का पेयर है। Pentane two one and pentane three one, ये दोनों ही हमारे कीटोन्स हैं, बट पेंटेन टू ओन जो है, जो हमारा ये है pentane three one, this gives the iodoform test, ठीक है। और जो ऊपर वाला है उसमें से आप लोग एक टेस्ट यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, टोलेंस रीजन भी कर सकते हैं, फेलिंग सोल्यूशन भी कर सकते हैं। इथेनल में शो हो जाएँगे दोनों ही, ठीक है, और प्रोपेनोन में कोई भी नहीं शो होगा, ठीक है। और जो हमारा सेकंड पार्ट है उसमें आप लोग यूज करेंगे आइडोफॉर्म टेस्ट। पेंटेन टू ओन की स्ट्रक्चर क्या होगी, पाँच कार्बन है, ठीक है, और सॉरी यहाँ पर इसमें नहीं शो होगा, ठीक है, पेंटेन थ्री ओन में नहीं होगा, पेंटेन टू ओन में होगा, सॉरी, ठीक है, पेंटेन टू ओन में यहाँ पर जुड़ेगा सीओ ग्रुप, इसमें शो हो जाएगा iodoform test, but pentane three one में बिल्कुल नहीं होगा। क्लियर है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। Compare the reactivity of benzaldehyde and ethanal towards the nucleophilic addition reaction. तो ये फिर से वही रिएक्शन आ गई कि जो बेंजाल्डिहाइड है उसकी रिएक्टिविटी लो होती है। Write the cross aldol condensation product between benzaldehyde and ethanal. तो क्रॉस अल्डोल में क्या होगा, ये जो है इसका हाइड्रोजन यहाँ पर जाकर OH बनाएगा, ठीक है, और इन्होंने बाद में इस चीज़ को हीट कर कर इसका आंसर दिया है। तो मैं आपको सबसे पहला जो बनता है प्रोडक्ट वो बनाकर दिखाता हूँ। ये सी एच है, इसका OH बन जाएगा और इसके साथ ये वाला ग्रुप जुड़ जाएगा C H two C H O, ठीक है, तो ये बनेगा, ठीक है, पहले स्टेप में। बाद में अगर हम इसको करेंगे हीट, तो हीट करने पर ये वाला OH और यहाँ से हाइड्रोजन जाकर फिर हमें ये वाला रिजल्ट मिलता है यहाँ से, ठीक है। और इनकी रिएक्टिविटी की बात रही तो benzaldehyde is less electrophilic than the carbonyl group of the ethanal. तो जो बेंजाल्डिहाइड का सी एटम होता है, ठीक है, उस पर पॉजिटिव चार्ज डिक्रीज हो जाता है due to the benzene ring, इसलिए उसकी रिएक्टिविटी लो हो जाती है। So the polarity of the carbonyl group is is reduced in the benzaldehyde due to the resonance, hence it is less reactive. तो ये जो यहाँ पर होता है एल्डिहाइडिक ग्रुप जो कि बेंजीन के साथ जुड़ा है डायरेक्टली, इसका जो यहाँ पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है वो हो जाता है decrease due to the benzene ring, ठीक है, तो इसके कारण इसकी रिएक्टिविटी लो हो जाती है। क्लियर है, ठीक है। तो आगे कुछ और हैं प्रॉब्लम्स, अब ये आप लोगों के लिए मैं छोड़ रहा हूँ, ये आप लोगों ने खुद, ये वाली है नहीं इसमें, ठीक है, तो ये कि यहाँ पर अमाइंस की प्रॉब्लम आ गई है बीच में, ठीक है, तो इसको आप लोग स्किप कर सकते हैं। ये प्रॉब्लम अब आप लोगों ने खुद मुझे बतानी है कि इसका आंसर क्या आएगा, बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। तो आई थिंक कि अब तक तो आप लोगों को इतनी अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी, अगर आप लोगों ने पूरी वीडियो यहाँ तक सुन ली है, प्रैक्टिस भी साथ में की है, तो इनके आंसर्स आप लोगों ने ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में बताने हैं, ठीक है। भी क्लियर है, वैसे आपको शो हो जाएँगे।
तो इसके आंसर कुछ ऐसे होंगे, तो आप लोग यहाँ से रीड कर लेना, ठीक है। तो ये आप, आप लोगों ने खुद सोल्व कर, तो ये भी हमारे ऑलरेडी हो चुके हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये सभी प्रॉब्लम्स अब आप लोगों ने खुद करनी है, ठीक है। तो ये थी आपके लिए यहाँ पर aldehyde, ketones and carboxylic acid के चैप्टर में से इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम्स की वीडियो। आई थिंक कि आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग होगी होगी। इसके साथ ही हमारी बहुत ही जल्द अमाइंस वाली वीडियो भी आ जाएगी। और फिर हमारे दो चैप्टर हैं यहाँ पर बचे, surface chemistry and the coordination compounds, उनकी वीडियोस भी मैं uh, कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द आपके लिए बना दी जाएं। अबाउट एग्ज़ाम से आपको चार पाँच दिन पहले तो वो वीडियोस ज़रूर मिलनी चाहिए, ठीक है। फिर ही आप लोग अच्छे से उनके लिए प्रिपेयर हो पाएंगे। उतना वक्त आप लोग इन सभी वीडियोस की प्रैक्टिस करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इनको अच्छे से शेयर करें। Thanks for watching this video.